प्रशंसित अमेरिकी अभिनेता और पर्यावरण कार्यकर्ता leonardo dicaprio ने अपने असाधारण अभिनय कौशल और पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति समर्पण के साथ हॉलीवुड में एक विशिष्ट करियर बनाया है। 11 नवंबर 1974 को लॉस एंजल्स, कैलिफोर्निया में जन्मे dicaprio समकालीन सिनेमा में सबसे अधिक पहचाने जाने वाले और प्रभावशाली शख्सियतों में से एक बन गए हैं। प्रारंभिक जीवन। तथ्य नंबर एक, leonardo dicaprio का जन्म एक कानूनी सचिव इरमेलिन और एक भूमिगत कॉमिक्स लेखक, प्रकाशक और वितरक जॉर्ज dicaprio से हुआ था। जब वह बच्चा था तभी उसके माता-पिता का तलाक हो गया। लॉस एंजल्स के सांस्कृतिक रूप से विविध क्षेत्र में पले बढ़े। उन्होंने पब्लिक स्कूलों में पढ़ाई की और उनका पालन पोषण बोहेमियन जीवन शैली में हुआ, जिसने उन्हें छोटी उम्र से ही कला से परिचित करा दिया। वित्तीय कठिनाइयों का सामना करने के बावजूद उनकी मां ने उनकी अभिनय महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए कई नौकरियां की। अभिनय कैरियर। तथ्य नंबर दो, लियोनार्डो के करियर की शुरुआत कई विज्ञापनों और शैक्षिक फिल्मों में उनकी उपस्थिति से हुई। 1980 के दशक के अंत और 1990 के दशक की शुरुआत में उन्हें the new लस्सी, रोजीन और पेरेंटहुड जैसे टेलीविजन शो में भूमिकाएं मिलीं। उन्हें सफलता सिटकॉम ग्रोइंग पेन्स से मिली, जहां उन्होंने एक आवर्ती भूमिका निभाई। फिल्म ब्रेक थ्रू। तथ्य नंबर तीन, dicaprio का फिल्मी करियर। 1990 के दशक की शुरुआत में दिस बॉयज लाइफ उन्नीस सौ तिरानवे में भूमिकाओं के साथ शुरू हुआ, जहां उन्होंने रॉबर्ट डी नीरो और व्हाट्स ईटिंग गिलबर्ट ग्रेप उन्नीस सौ तिरानवे के साथ अभिनय किया, जिसने उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक के लिए अकादमी पुरस्कार नामांकन दिलाया। अभिनेता वह जल्द ही अपने किरदारों में गहराई से डूब जाने की अपनी क्षमता के लिए जाने जाने लगे। स्टारडम की ओर बढ़ना। तथ्य नंबर चार, रोमियो जूलियट उन्नीस सौ छियानवे और वैश्विक घटना titanic उन्नीस सौ सत्तानवे में उनकी प्रमुख भूमिका ने dicaprio को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति दिलाई। titanic न केवल उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई, बल्कि हॉलीवुड में एक अग्रणी व्यक्ति के रूप में dicaprio की स्थिति भी मजबूत हो गई। समालोचक प्रशंसा। तथ्य नंबर पांच, अपने पूरे करियर में dicaprio ने चुनौतीपूर्ण भूमिकाएं निभाईं, जिनसे उन्हें आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। The Aviator 2004, Blood Diamond 2006, the Departed 2006, Inception 2010, the Wolf of Wall Street 2013 और the revenant में उनका प्रदर्शन 2015 अन्य बातों के अलावा विशेष रूप से उल्लेखनीय रहे हैं। द रेवेनेंट के लिए उन्होंने कई नामांकन के बाद 2016 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अपना पहला अकादमी पुरस्कार जीता। पर्यावरण सक्रियता। तथ्य नंबर छह। अभिनय से परे डिकैप्रियो एक प्रतिबद्ध पर्यावरणविद हैं। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानबे में leonardo dicaprio फाउंडेशन की स्थापना की, जो पृथ्वी की जैव विविधता और जलवायु की सुरक्षा के लिए पर्यावरण जागरूकता और कार्रवाई को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। अपने फाउंडेशन और सार्वजनिक उपस्थिति के माध्यम से उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में जलवायु परिवर्तन को संबोधित किया है और पर्यावरण संबंधी मुद्दों पर जनता को शिक्षित करने के लिए बिफोर फ्लड जैसे वृत्तचित्रों का निर्माण किया है। व्यक्तिगत जीवन। तथ्य नंबर सात, डिकैप्रियो अपनी निजी जिंदगी को निजी रखने के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई हाई प्रोफाइल महिलाओं को डेट किया है और वह टैबलॉइड मीडिया में एक नियमित विषय रहे हैं। डिकैप्रियो को उनके परोपकार के लिए भी जाना जाता है। उन्होंने वन्यजीव संरक्षण, महासागर संरक्षण और आपदा राहत सहित विभिन्न कार्यों के लिए लाखों का दान दिया है। परंपरा। तथ्य नंबर आठ, हॉलीवुड में leonardo dicaprio की विरासत उनकी बहुमुखी अभिनय रेंज, अपनी कला के प्रति समर्पण और गंभीर वैश्विक मुद्दों को संबोधित करने के लिए अपने मंच का उपयोग करने की उनकी प्रतिबद्धता से चिह्नित है। उनका करियर उनकी प्रतिभा और दुनिया में बदलाव लाने की उनकी गहरी प्रतिबद्धता का प्रमाण है। ऐसे ही अच्छे अच्छे जानकारी वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कर दीजिएगा।